जीतकर रोमन रेंस लेंगे सेथ रॉलिंस और ट्रिपल एच से अपनी बेइज्जती का बदला। जानेंगे सब कुछ इसी वीडियो में तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, मंडे नाइट रॉ के एपिसोड में द गेम ने नई वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप रिवील की है, लेकिन टाइटल रिवील करने के बाद ट्रिपल एच ने कहा कि इस नई चैंपियनशिप को जीतने वाला रेसलर फैंस से एक्नॉलेजमेंट की डिमांड नहीं करेगा। रोमन रेंस ही हैं जो एक्नॉलेजमेंट की डिमांड करते हुए हमेशा अपने वहीं ट्रिपल एच के बाद सेथ रॉलिंस ने भी अपने प्रोमो के दौरान ट्राइबल चीफ की तगड़ी बेइज्जती कर डाली। अपने प्रोमो के दौरान फैंस का रॉ में स्वागत करने के बाद रॉलिंस बोले, बैकलैश में होने वाले अपने मैच से जुड़ी आप सबकी फीलिंग्स जानने आया था, लेकिन मेरी नज़रें उससे भी बड़ी चीज़ पे पड़ चुकी हैं। इतना कहकर द विजनरी नई वर्ल्ड चैंपियनशिप को देखते हुए रिंग से बाहर आए। फैंस उनके लिए you deserve it के चैंट्स करने लगे। टाइटल के पास खड़े होकर रॉलिंस ने कहा, आज ट्रिपल एच ने रोमन रेंस के बारे में बड़ी अच्छी जानते हो कि रोमन ने अपने टाइटल रेन में जितने भी रेसलरों को हराया, उनकी लिस्ट में मेरा नाम नहीं है, क्योंकि मुझे ट्राइबल चीफ ने कभी हरा चाहता है। पर सच्चाई ये है कि कुछ लोग अब भी लड़ना चाहते हैं। ये जो टाइटल है ना, ये नेतागिरी और पार्ट टाइमर्स के लिए नहीं है। हमारे पास इस टाइटल के रूप में एक बड़ा सुनहरा मौका है। नाइट ऑफ़ चैंपियंस में हमें ये नया वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियन मिलेगा और इसके लिए मेरा पैसा सिर्फ़ एक ही बंद इतने में ओमास ने उन्हें इंटरप्ट कर दिया। फिर क्या था? द विजनरी ने इस दानव की भी हवा टाइट कर डाली और बैकलैश में ओमास का टकला फोड़कर उसे हराने का वादा किया। पर सबसे बड़ा सवाल चैंपियनशिप के आते ही हर कोई रोमन को टारगेट क्यों कर रहा है? इस नई टाइटल को देखकर हर कोई रोमन की बेइज्जती करते हुए ऐसा क्यों कहता है कि ट्राइबल चीफ इस टाइटल को कभी नहीं जीतेंगे? अगर ऐसा ही चलता रहा और एक बार रोमन ने तीसरे वर्ल्ड टाइटल को भी नाइट ऑफ़ चैंपियंस में जीत लेंगे, लेकिन क्या ट्राइबल चीफ को यह नई चैंपियनशिप भी जीतनी चाहिए? कमेंट करके ज़रूर बताइए।